भी आज आ रहे हैं, वहां भी सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती शुरू होगी। अगले कुछ घंटों में यह तय हो जाएगा कि गुजरात में इस बार किसकी सरकार बनने जा रही है। तो गुजरात इलेक्शन को लेकर भी आज परिणाम साफ हो जाएंगे कि आखिर गुजरात में सत्ता की कुर्सी पर कौन काबिज होगा। आपको बता दें कि लगातार तमाम दावे गुजरात में भी किए जा रहे थे, लेकिन आज वोटों की गिनती के साथ परिणाम पूरी तरीके से साफ होंगे।
गुजरात विधानसभा चुनाव की काउंटिंग का काउंटडाउन शुरू हो गया है। गुजरात की 182 विधानसभा सीटों पर दो चरणों में हुए चुनाव का परिणाम आज आएगा। सुबह 8 बजे से वोटों की गिनती शुरू होगी। 2017 के मुकाबले इस बार दोनों ही चरणों में मतदान कम हुआ है। पहले चरण में 7.2% लोगों ने
क्या आप स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत 1 करोड़ का लोन लेकर अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं? तो फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें और इसकी पूरी जानकारी अभी प्राप्त करें।
वोट डाला था, जबकि 5 दिसंबर को हुए दूसरे चरण में 64.39% लोगों ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया था। गुजरात की 182 विधानसभा सीटों के लिए 37 मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। गुजरात में 27 साल से काबिज बीजेपी फिर से सत्ता हासिल कर सकती है। तमाम एजेंसियों के एग्जिट पोल में इसका अनुमान लगाया गया है। यही नहीं, ये भी दावा है कि इस बार पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़कर भारी अंतर से बीजेपी की जीत होगी। 2002 में भाजपा को 127 सीटें मिली थी। 2007 में ये घटकर 117 पहुंच गई थी। 2012 में 115 और फिर 2017 में 99 पर सिमट कर रह गई। मतगणना के मद्देनजर चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था की गई है। सुरक्षा बलों के साथ साथ सीसीटीवी कैमरों की निगाहें भी चप्पे चप्पे पर निगरानी रखने के काम में जुटी हैं। इसके अलावा मतगणना केंद्रों के आसपास 500 मीटर के दायरे में धारा 144 भी लगाई गई है, ताकि प्रत्याशियों और उनके समर्थकों को नियंत्रित किया जा सके। मतगणना केंद्र में सिर्फ अधिकृत व्यक्तियों को जाने की इजाजत मिलेगी। बहरहाल अब कुछ समय का इंतजार शेष है।
गुजरात चुनाव को लेकर अब दावों की बहार है। सभी पार्टियां अपनी अपनी जीत का दावा कर रही है। इस खास रिपोर्ट में देखिए।
गुजरात की सत्ता में बीजेपी 1995 से काबिज है। हालांकि 2002 में बीजेपी ने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन 127 सीटें जीतकर किया था, लेकिन उसके बाद हुए चुनावों में बीजेपी लगातार नीचे आती गई और 2017 के चुनाव में बीजेपी महज 99 सीटों पर सिमट कर रह गई। लेकिन 2022 में बीजेपी ने जिस अंदाज में प्रचार किया है और तमाम एग्जिट पोल में बीजेपी को बम्पर जीत का अनुमान दिखाया गया है, लिहाजा बीजेपी के दिग्गजों ने जीत की हुंकार भरी है। गुजरात के गृह राज्य मंत्री हर्ष सांघवी ने कहा कि बीजेपी की रिकॉर्ड जीत होगी।
सत्ता का इतिहास अनेक लोग लिख सकते हैं, लेकिन सत्ता के साथ साथ संबंधों का इतिहास, दिल से लोगों के साथ जुड़ाव, दिल से लोगों के साथ रह के गुजरात को आगे बढ़ाना। और गुजरात की जनता ने एक नया इतिहास लिख लिया। आप देखिए गुजरात के कोने कोने में जिस प्रकार से गुजरात की जनता ने ये देश तोड़ने वाले एक एक व्यक्ति को जवाब देने के लिए जो मतदान किया, गुजरात को बचाने के लिए, गुजरात को आगे ले जाने के लिए, गुजरात की विकास की गति को और तेजी से आगे बढ़ाने के लिए भारतीय जनता पार्टी और डबल इंजन की सरकार को फिर से मतदान लोगों ने।
हालांकि एमसीडी चुनाव में मिली बम्पर जीत से आम आदमी पार्टी भी खासी उत्साहित है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि गुजरात का एग्जिट पोल भी गलत साबित होगा। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान का कहना है कि गुजरात में चमत्कार होगा।
गुजरात में आम आदमी पार्टी को बहुत बड़ा चमत्कार आपको देखने के लिए मिलेगा।
इधर कांग्रेस भी गुजरात में चमत्कार की आस लगाए है। उत्तराखंड के पूर्व सीएम और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता हरीश रावत का कहना है कि जनता ने गुजरात में बीजेपी को हटाने के लिए वोट किया है और बीजेपी को सत्ता से बाहर रखने के लिए कांग्रेस दूसरे दलों के साथ मिलकर सरकार बना सकती है।
गुजरात में हम ये तो दावा नहीं कर रहे हैं हम आएंगे, मगर हमारी स्थिति बहुत अच्छी है वहाँ और हम अच्छी चुनौती दे रहे हैं। हो सकता है कि यदि कुछ मिल करके दूसरों के साथ भाजपा को डिसलॉज कर ले जाएं, क्योंकि लोगों ने वहाँ भाजपा को हटाने के लिए वोट किया है और वोट डिवाइड हुआ है, इससे थोड़ा हमें नुकसान हुआ है।
गुजरात में बीजेपी की जीत का दावा यूपी के डिप्टी सीएम ने भी किया है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि गुजरात में एक बार फिर से बीजेपी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है।
इसी तौर से गुजरात की जनता को बधाई दूंगा, हिमाचल की जनता को बधाई दूंगा, यूपी के तीनों लोकसभा और दोनों विधानसभा के मतदाताओं को बधाई दूंगा। उन्होंने बहुत शानदार ढंग से भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान किया, ऐसा हमारा फीडबैक है। और गुजरात में, हिमाचल में तो बीजेपी की सरकार फिर से बन ही रही है।
बहरहाल इन तमाम दावों के बीच अब काउंटडाउन जारी हो चुका है। अब से महज कुछ घंटों के बाद ये साफ हो जाएगा कि गुजरात में बीजेपी की सत्ता काबिज रहेगी या फिर आम आदमी पार्टी या कांग्रेस उसे सत्ता से बेदखल करने में कामयाब हो जाएंगी। Bureau report, Zee Media.
क्या आप स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत 1 करोड़ का लोन लेकर अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं? तो फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें और इसकी पूरी जानकारी अभी प्राप्त करें।